चुनावी घमसान के बीच आम आदमी पार्टी को मिला स्वाती महिवाल का साथ 2024 के चुनावी जंग में कूद पड़ी स्वाती महिवाल जिहां आपको बता दे की दिली से आपसानसत स्वाती महिवाल ने लोगसभच 2024 चुनाव के लिए आम आदमी पाटी का कैंपेंज शुरू किया है स्वाती महिवाल ने कुल्दीप कुमार जो की पूर्वी दिली के लोगसभच परचार करती वे नज़र आई दिल्ली विधान सभा के स्पीकर राम निवास कोयल के साथ सुक्रवार को सहाद्रा विधान सभा के विवेक विहार में पदियात्ता कर्जन समर्थन जुटाती वे नजर आई स्वाती महिवाल स्वाती माहिवाल के टीम के मताबिक उन्होंने लोगों से अलग-अलग मुद्धों पर चर्चा की और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट कुलदीप कुमार को वोट देने की अपील की आपको बता दे की काफी दिनों से स्वाती माहिवाल चुनावी प्रचार में नहीं जूटती वी नजर आई थी वहीं अर्विन केजवाल के गिरफतारी के समय भी स्वाती माहिवाल कहीं गायब नजर आ रही थी जिस पर स्वाती माहिवाल ने अपने तरब से सब कुछ क्लियर कर दिया है स्वाती माहिवाल ने कहा मेरी फैमली अमेरिका में रहती है और वहां कुछ इमर्जेंसी थी जिसके लिए मुझे जाना पड़ा अब मैं वापस आ गई हूँ और आप के लिए कैंपेंड करूंगी इस देश की महिलाओं और लड़कियों से बात करूंगी और उन्हें अपने अधिकार और अपने वोट का इस्तिमाल करने के लिए बताऊंगी आपको बता दे कि स्वाती महिवाल ने विसेश कर महिलाओं को संबोधित करते वे कहा कि ज्यादा से ज्यादा नंबर में बाहर निकले और अपने भविस्ये के लिए अपने बड़े भाई अर्विन के जिवाल के भरोसे पर भोट करे आपको जेल का बदला वोट से देना है फिलाल आप इस खबर के बारे में क्या सोचते और समझते हमें कमेंट करकर ज़रूर बताए और इसी तरह की खबर देखते रहने के लिए हमाई चैनल को सस्काइब करना ना भूले आपके लिए न्यूजरूम सेमन बेडियार की रिपोर्ट